नमस्कार दोस्तों, जय श्री एजुकेशन में आपका स्वागत है। अगर यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट वीडियो का अपडेट प्राप्त करने के लिए बेल आइकन को दबा लें। आज हम सॉल्यूशन करेंगे Uttar Pradesh metro rail corporation limited जो पेपर हुआ था उसका हम सॉल्यूशन करेंगे, जो कि सत्रह चार दो हज़ार इक्कीस को हुआ था और मेंटेनर पोस्ट के लिए, इलेक्ट्रिकल मेंटेनर पोस्ट के लिए ये एग्जाम हुआ था। तो इसमें फर्स्ट बीस क्वेश्चनों का ही सॉल्यूशन करते हैं। देखते हैं इसमें फर्स्ट क्वेश्चन, वह आगुण जो उपयोगी कार्यों के लिए उपलब्ध होता है इस नाम से जाना जाता है। तो इसे हम यूजफुल टॉर्क के, के बारे में पूछा है कि जो यूजफुल टॉर्क होता है उसको किस नाम से जाना जाता है। तो देखते हैं हम, देखो यूजफुल टॉर्क होता है जिसे हम शाफ्ट टॉर्क भी कहते हैं। जो शाफ्ट टॉर्क होता है वो आर्मेचर टॉर्क माइनस होता है लॉसेस। इसमें क्या होता है, हिस्टे लॉसेस या आयरन लॉसेस जो कि घटाकर इसमें जो शाफ्ट पर जो टॉर्क मिलता है वो शाफ्ट टॉर्क कहलाता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं इसमें। तो क्वेश्चन नंबर टू दिखाया गया है इसमें कि आकृति में दिए गए प्रतीक की पहचान करें। यह आकृति दी गई है, इसके प्रतीक की पहचान करनी है कि ये सिंबल दिया गया है इसमें कि ये कि किसका सिंबल है। तो हम जानते हैं कि इसमें ये सिंबल दिखाया गया है। इसमें देखो क्या क्या होता है। इसमें एक होता है यूनी जंक्शन, एक होता है इसमें यूनी जंक्शन होता है और दो होते हैं बेस। एक तो होता है बेस टू और एक होता है बेस वन। यहाँ से होता है, यहाँ से होता है एक जंक्शन होता है इसमें जिसे हम एमीटर कहते हैं। तो इसका नाम होता है U J T. U J T की फुल फॉर्म होती है uni junction, uni junction transistor, uni junction transistor. तो देखते हैं इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं इसमें, निम्नलिखित में से किस लाइन में आपूर्ति वोल्टेज अन्य की तुलना में अधिक होती है। कहने का मतलब इनमें से किस लाइन में सप्लाई वोल्टेज अन्य की तुलना में अधिक होती है। तो यहाँ से देखो चार ऑप्शन दिए गए हैं, जो कि डिस्ट्रीब्यूशन लाइन होती है यहाँ पर वोल्टेज घट जाता है और जनरेशन पर वोल्टेज स्टेप अप किया जाता है, लेकिन इतना नहीं किया जाता। उपभोक्ता लाइन पर वोल्टेज घटती है, लगभग दो सौ, चार सौ चालीस या दो सौ तीस वोल्टेज होती है, जबकि ट्रांसमिशन पर ट्रांसमिशन करने के लिए सबसे ज़्यादा वोल्टेज बढ़ानी पड़ती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। और ट्रांसमिशन के लिए जैसे हम करते हैं छियासठ के वी, एक सौ बत्तीस के वी, दो सौ बीस के वी, चार सौ के वी तक हम ट्रांसमिशन लाइन के लिए ट्रांसमिट करते हैं। तो यहाँ से देखते हैं ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। Question number four, truth table दिए गए लॉजिक गेट की पहचान करें। तो यहाँ पर एक ट्रुथ टेबल दी गई है और इसमें लॉजिक गेट की पहचान की गई है। तो यहाँ से देखते हैं इसमें इनपुट दिया गया है ए और बी और आउटपुट दिया गया है इसमें। तो देखो इनपुट जीरो जीरो दिया गया है और आउटपुट वन मिल रहा है। तो कहने का मतलब दोनों का प्रोडक्ट करके इन्वर्स हो रहा है। तो यहाँ से हो रहा है, यहाँ से क्या हो रहा है, पहले तो हो रहा है एंड ऑपरेशन, यहाँ से हो रहा है एंड ऑपरेशन, प्लस में इसमें हो रहा है नोट ऑपरेशन। तो इसके बाद में हमें मिल रहा है नैंड ऑपरेशन, नैंड ऑपरेशन मिल रहा है। तो जिसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, क्वेश्चन नंबर फाइव को देखते हैं। एक delta connected balance balance three phase load पर थ्री फेज 400 वोल्ट की आपूर्ति से की जाती है और लाइन धारा 20 एम्पियर है, लोड द्वारा ली गई शक्ति 10000 वाट है, तो प्रत्येक शाखा में इंपिडेंस ज्ञात करना है। कहने का मतलब पर फेज इंपिडेंस की वैल्यू हमें ज्ञात करनी है। तो यहाँ से देखते हैं, यहाँ से हमें पता होता है कि स्टार कनेक्शन में और डेल्टा कनेक्शन में, यहाँ डेल्टा कनेक्शन के लिए बात करते हैं कि लाइन वोल्टेज फेज वोल्टेज के बराबर होती है, जबकि क्या होता है फेज धारा, फेज धारा लाइन धारा अपॉन अंडर रूट तीन होता है। तो यहाँ से हमें कुछ नहीं निकालना, जेड पी एच की वैल्यू निकालनी है। तो जेड पी एच की वैल्यू होगी V P H upon I P H. तो I P H की वैल्यू हमें पता है, तो यहाँ से देखते हैं I P H की वैल्यू निकालेंगे तो I P H की वैल्यू आएगी बीस में अंडर रूट तीन का भाग दे देंगे, तो यहाँ से इसकी वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेट ग्यारह पॉइंट चौवन इसकी वैल्यू आएगी, ग्यारह पॉइंट चौवन इसकी वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेट। तो यहाँ से लिख रहा हूँ मैं ग्यारह पॉइंट चौवन एम्पियर। तो यहाँ से देखते हैं कि वी पी एच की वैल्यू दे रखी है चार सौ वोल्ट, चार सौ वोल्ट अपॉन में I P H की वैल्यू आएगी ग्यारह पॉइंट चौवन। तो जब इसमें चार सौ में ग्यारह पॉइंट चौवन का भाग दूंगा तो इसकी वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेट, इसकी वैल्यू आएगी ये आएगी चौंतीस पॉइंट चौंसठ एम्पियर, चौंतीस पॉइंट चौंसठ एम्पियर इसका आंसर रहेगा। तो इसका ऑप्शन रहेगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, चालक का आकार निर्धारित करने के लिए निम्न में से किस बिंदु को ध्यान में नहीं रखा जाता है? यानी कि एक कंडक्टर का आकार जो कि रेटेड करने के लिए इनमें से कौन सा बिंदु की हमें ध्यान रखने की आवश्यकता नहीं है। तो देखो जो चालक का आकार होता है वो डिपेंड करता है वोल्टेज ड्रॉप पर भी और उसकी करंट कैरिंग कैपेसिटी पे भी डिपेंड करता है और मैकेनिकल कारणों के कारण चालक का न्यूनतम आकार होना चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा इनमें से नहीं है, तो ऑप्शन रहेगा इंसुलेशन की गुणवत्ता पर डिपेंड नहीं करता है, इंसुलेशन की गुणवत्ता पर डिपेंड नहीं करता। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, एक एसी प्रणाली में फेज कनेक्शन का क्रम होता है। जो एक एसी प्रणाली में जो फेज कनेक्शन होता है, फेज कनेक्शन की बात करते हैं तो आर, वाई और बी ये कनेक्शन होता है, तो रेड, येलो और ब्लू ये इस प्रकार से फेज कनेक्शन होते हैं एसी प्रणाली में। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट, निम्नलिखित में से कौन सा नियम भारतीय विद्युत नियम 1956 के तहत सामान्य सुरक्षा आवश्यकताओं से संबंधित है? जो कि जनरल सेफ्टी आवश्यकताओं के लिए इनमें से कौन सा रूल संबंधित रखता है? तो इसका जो राइट आंसर रहेगा उनतीस से छियालीस नियम के अंतर्गत ये सेफ्टी के रूल आते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्न में से कौन सा यूजेटी की हानि का वर्णन करता है? कहने का मतलब इनमें से कौन सा जो कि यूजेटी की हानि को प्रदर्शित करता है। तो देखो यूजेटी की हानि इनमें से कौन सी है? तो जो यू यूजेटी होता है यूनी जंक्शन ट्रांजिस्टर क्या करता है, एक करंट के मान यानी कि ट्रिगरिंग धारा के कम मान की आवश्यकता होती है। कहने का ट्रिगरिंग के लिए इसमें कम मान की धारा की आवश्यकता होती है, तो ये तो होता है। और जिसकी कैरेक्टरिस्टिक होती है रेजिस्टेंस कैरेक्टरिस्टिक होती है इसकी। और यहाँ से देखते हैं इसमें इसमें कम पावर एब्जॉर्प्शन उपकरण होता है, इसमें कम पावर एब्जॉर्ब करता है। तो जो इसका राइट आंसर रहेगा कि इसमें उपयुक्त एम्पलीफिकेशन प्रदान करने में असमर्थ होता है। कहने का मतलब एक उपयुक्त एम्पलीफिकेशन के लिए, एम्पलीफाई करने के लिए ये क्या होता है, असमर्थ होता है। ओनली रिलैक्सेशन ऑसिलेटर के रूप में ही इसका यूज होता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन, निम्नलिखित में से कौन सा ऊर्जा का नवीनीकरण सोर्स है? कहने का मतलब इसमें आता है कि कन्वेंशनल सोर्स कौन सा है, तो इसमें जो ऊर्जा का नवीनीकरण सोर्स कौन सा होता है, ठीक है, तो कन्वेंशनल सोर्स होते हैं और एक नॉन कन्वेंशनल सोर्स होते हैं। तो यहाँ से इसमें नवीनीकरण पूछा है, तो इसमें जो ज्वारीय ऊर्जा होता है वो नवीनीकरण ऊर्जा का स्रोत होता है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इलेवन, किसी भी बाइनरी संख्या में सबसे बाइट बाई बिट का नाम क्या होता है? ठीक है, जो सबसे बाई बिट यानी कि जो सबसे बाई बिट होती है उसका नाम पूछा गया है। तो जो इसमें सबसे महत्वपूर्ण बिट होती है, इसमें सबसे महत्वपूर्ण क्या होती है, बिट होती है, जिसमें क्या होती है, जीरो और वन होता है। तो ये क्या होता है, ये इसे बोलते हैं हाई लेवल होता है, जीरो तो लो लेवल होता है और वन होता है हाई लेवल। तो यहाँ से देखते हैं इसमें, तो यहाँ से इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा। Question number twelve, question number twelve देखते हैं यहाँ से। तो यहाँ से देखते हैं ट्वेल्व में बाइनरी संख्या में सत्य अवस्था का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया जाता है, यानी कि ट्रुथ स्टेट इनमें से किसके द्वारा प्रदर्शित करते हैं। तो इसमें क्या होता है, देखो ट्रुथ स्टेट होता है, इसमें जो जो ट्रुथेबल टेबल होती है उसमें बाइनरी के लिए जीरो और वन होती है, जीरो और वन बिट होती है। तो यहाँ से क्या होता है, जीरो बिट होती है, ठीक है, यहाँ होती है असत्य अवस्था के लिए प्रदर्शित करता है, जबकि वन होता है सत्य अवस्था के लिए व्यक्त करता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा एक के लिए सत्य अवस्था को लिए व्यक्त करता है। एक होता है लॉजिक जो कि ट्रुथेबल टेबल में क्या होता है, जीरो वन स्टेट होती है जो सत्य अवस्था को प्रेजेंट करता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह, जब एक मोटर रेटेड आर्मेचर विभव और रेटेड फील्ड धारा पर चलती है तो निम्न में से निम्न के रूप में परिभाषित किया जाता है। कहने का मतलब उसको रेटेड आर्मेचर वोल्टेज और रेटेड फील्ड धारा दी जाती है, तो जो उसकी गति होती है वो बेस गति पर काम करेगी। जो मोटर की स्पीड होगी वो रेटेड गति पर काम करती है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, क्योंकि इसमें ना तो वोल्टेज में परिवर्तन किया गया है और ना ही फील्ड धारा में परिवर्तन किया गया है, तो इसका मतलब रहेगा मोटर बेस स्पीड पर ही चलेगी। तो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौदह, सिलिकॉन पर जब ताप आरोपित किया जाता है तो इनमें से किसकी बढ़ोतरी होगी? कोई भी सेमीकंडक्टर मटेरियल होता है जिसमें तापमान बढ़ाते हैं, यानी कि जब टेम्परेचर बढ़ता है तो रेजिस्टेंस की वैल्यू घटती है, जिसके कारण क्या होती है, कंडक्टेंस यानी जी की वैल्यू बढ़ती है, तो चालकता की वैल्यू क्या होती है, बढ़ती है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, दिए गए चित्र में गेट का प्रतीक की पहचान करें। जो ये गेट दिखाया गया इसका पहचान करना है। तो इसमें क्या किया गया है कि एक तो किया गया है और ऑपरेशन और प्लस में नोट ऑपरेशन किया गया है, तो जिससे बोलते हैं नोर, ये नोर गेट का चित्र होता है। तो जिसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन ए, इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, निम्नलिखित में से किसके परीक्षण में पीक फैक्टर की जानकारी होना महत्वपूर्ण होता है? जो कि इनमें से किसके परीक्षण में पीक फैक्टर की जानकारी होना आवश्यक होता है? तो इसके लिए हमें ध्यान रखना होता है पीक फैक्टर के लिए द्विविद्युत रोधन की आवश्यकता की यानी जानकारी की होना आवश्यकता होती है। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर रहेगा। पीक फैक्टर के लिए, ठीक है, द्विविद्युत रोधन की जानकारी होना आवश्यक होता है। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी। क्वेश्चन नंबर सत्रह, इंसुलेशन प्रतिरोध का मान खालिस्तान में दिया जाता है। जो इंसुलेशन रेजिस्टेंस होता है उसकी जो वैल्यू मापते हैं वो होती है मेगा ओम में मापते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन बी, इसका राइट आंसर रहेगा। Question number question number question number अठारह, एसी आपूर्ति में लोड खालिस्तान धारा और वोल्टेज एक ही फेज में होते हैं। तो जब वो आ, क्या होता है कि धारा और वोल्टेज जब एक ही फेज में होते हैं एसी सर्किट में, तो उसमें जो जो हमारा जो जो लोड होगा वो एक प्रकार से रजिस्टिव लोड होगा। किस प्रकार का लोड होगा? रजिस्टिव होगा, प्योर रजिस्टिव लोड होगा। तो इसका राइट आंसर रहेगा शुद्ध ओमिक प्रतिरोध लोड कहलाएगा। तो इसका ऑप्शन ए इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस, पी प्रकार के अर्धचालक के लिए डोपिंग के रूप में किस समूह तत्वों का इस्तेमाल किया जाता है? तो पी प्रकार में जो डोपिंग होती है उसमें किस प्रकार के तत्वों का इस्तेमाल किया जाता है? तो पी प्रकार के लिए हम आवर्त सारणी के थर्ड एलिमेंट तत्वों को मिलाते हैं। तो इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी। और जितनी ज़्यादा हम डोपिंग कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं, अगर हम क्या करते हैं डोपिंग कंसंट्रेशन बढ़ाते हैं तो जिसके कारण क्या होती है, रजिस्टिविटी रेजिस्टेंस घटता है और कंडक्टेंस की वैल्यू बढ़ती है। तो ये होता है इसमें पी प्रकार के अर्धचालक में जो डोपिंग होती है वो आवर्त सारणी के थर्ड एलिमेंट को मिलाते हैं। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बीस, भू प्रतिरोध मान में निम्न में से किस कारक पर डिपेंड नहीं करता है? जो अर्थ का रेजिस्टेंस होता है इनमें से किस पे डिपेंड नहीं करता? तो अर्थ का रेजिस्टेंस मृदा की स्थिति पे डिपेंड करता है कि मृदा वेट है या फिर अपनी शुष्क है, इस पे डिपेंड करता है। मृदा की मृदा की नमी पे भी डिपेंड करता है कि मॉइस्चराइज है या फिर शुष्क है, ठीक है। और इसमें क्या होता है, मृदा का टेम्परेचर पे भी डिपेंड करता है कि टेम्परेचर बढ़ने पर क्या होती है कि यहाँ से क्या होती है कि जो आर्द्रता की वैल्यू घटती है, तो जिसके कारण क्या होता है, रजिस्टिविटी बढ़ती है। तो यहाँ से इसमें से किस पे डिपेंड नहीं करता, तो मृदा के रंग पे डिपेंड नहीं करता। तो इसका जो राइट आंसर रहेगा ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। बीस क्वेश्चन तक ही हम सॉल्यूशन करेंगे, नेक्स्ट अगला अगली वीडियो में अगले क्वेश्चनों का सॉल्यूशन करेंगे।